हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपिक्स Youtube चैनल में। मेरा नाम है सचिन रावत और आज मैं आपको Dracaena Reflaxa, जिसे हम Song of India के नाम से भी जानते हैं, इसके बारे में महत्वपूर्ण जानकारियाँ देने वाला हूँ। Dracaena Reflaxa एक इंडोर आउटडोर दोनों जगह चलने वाला पौधा है। इसे आप इंडोर भी आसानी से लगा सकते हैं, आसानी से ग्रो हो जाता है और आउटडोर भी आसानी से चलता है। दोस्तों, Dracaena Reflaxa में कई वैरायटीज़ आती हैं और इनमें कलर्स भी Green Dracaena Reflaxa और वाइट और Green मिक्सअप में और प्योर Green कलर और और भी इसमें कई कलर्स आते हैं। दोस्तों, Dracaena Reflaxa को हम कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसकी कटिंग मार्च से लेके आप सितंबर तक कभी भी लगा सकते हैं। सर्दियों में भी इसकी कटिंग लगा सकते हैं, लेकिन सर्दियों में काफ़ी धीमे इसकी जड़ें जर्मिनेट होती हैं। दोस्तों, Dracaena Reflaxa को सबसे बढ़िया जो मौसम होता है कटिंग लगाने का, वो बरसात का मौसम होता है, जो कि इस समय चल रहा है। दोस्तों, Dracaena Reflaxa या फिर Song of India की कटिंग लगाते वक्त आपको ध्यान ये रखना है कि कटिंग को उस मिट्टी में लगाना है जहाँ जो ज़्यादा सख्त ना हो, मतलब कि आपको मोरंग, वर्मी कंपोस्ट और दोमट मिट्टी के मिश्रण में लगाना है। इसके अलावा दोस्तों, आप जिस भी गमले या फिर क्यारी में कटिंग लगाइए, वहाँ पे पानी का जमाव बहुत ज़्यादा ना होने पाए, पानी पूरी तरह से ड्रेन हो जाना चाहिए, नहीं तो आपकी कटिंग जल्दी सड़ जाएगी। अलावा यदि आप गर्मियों में इसकी कटिंग लगाते हैं तो आपको इसे छाया वाली जगह में रखना है और कोशिश करनी है आप इसकी कटिंग लगाने के बाद हल्के गीले कपड़े, सूती गीले कपड़ों से ऊपर ढक दें। दोस्तों, बात की जाए इसकी खाद की, तो इसे कोई केमिकल फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं है। आप केवल लगाते समय मिट्टी, वर्मी कंपोस्ट और मोरंग का मिश्रण में इसे लगा सकते हैं। और इसके अलावा तीन से चार महीने बाद आप इसमें, इसकी मिट्टी में वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की पुरानी सड़ी हुई खाद मिला मिला सकते हैं। इसके अलावा आप केमिकल फर्टिलाइज़र डालने की ज़रूरत नहीं है। इसकी पत्तियों में कीड़े लगने पर आप कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें आप प्रोफिगॉन, प्रो, नुआन, प्रोफिगॉन प्लस, कई तरह के कीटनाशक बाज़ार में उपलब्ध हैं। दोस्तों, लमसम बीस दिन पहले हमारे, हमने ये कटिंग लगाई थी छोटे से गमले में, जिसमें ये देखिए, आप देख सकते हैं जड़ें आ चुकी हैं। आप भी दोस्तों Song of India को इसी तरह कटिंग लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.